चौपाल विधानसभा में लगातार राजनीतिक लड़ाई दिलचस्प होती जा रही है। एक तरफ जहां भाजपा के विधायक लगातार अपने चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं, तो वहीं कांग्रेस पार्टी ने भी अपनी स्थिति को साफ कर दिया है और मिली जानकारी के अनुसार अब सिर्फ एक ही नाम जो है वह पैनल में है और जो कांग्रेस पार्टी के संगठन महामंत्री हैं रजनीश किमटा, उनका सिंगल नाम हाईकमान को भेजा गया है। पिछले कल हुई स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक में चौपाल विधानसभा क्षेत्र से एक ही नाम हाईकमान को बतौर उम्मीदवार भेजा गया। मतलब साफ है कि हेलीकॉप्टर वाले बाबा का रुतबा कायम है और अब राजनीतिक रूप से जिस मैनेजमेंट के लिए रजनीश किमटा कांग्रेस के भीतर जाने जाते हैं, उन्होंने कम से कम जो पहली सूची में उनका नाम नहीं आया था, जो कि उनके लिए अनएक्सपेक्टेड था, लेकिन दूसरी सूची में अपना नाम डलवाकर उन्होंने अपने कार्य कुशलता का परिचय एक बार फिर से दे दिया है। और कहीं ना कहीं एक किसान का यह बेटा एक नई राजनीतिक पारी अब चौपाल विधानसभा से शुरू करने वाला है। नशे के खिलाफ मुहिम चलाकर, युवाओं को खेलों के प्रति जागरूक करके, बुजुर्गों के लिए एक ऐप के माध्यम से सहायता मुहैया करवाकर गरीब आदमी के लिए वो हमेशा खड़े रहे। उन्होंने विधानसभा क्षेत्र में 300 युवक मंडलों को स्पोर्ट्स किटें भी बांटी और नशे के खिलाफ लोगों को और युवाओं को भी जागरूक किया। 25 साल से लगातार कांग्रेस पार्टी के साथ जुड़े हुए रजनीश किमटा हिमाचल प्रदेश में सबसे छोटी उम्र के पीसीसी बने। उनको लेकर एक कहावत भी मशहूर है कि उन्होंने जो कहा वह किया। धार्मिक प्रवृत्ति के रजनीश ने हमेशा लोगों के साथ जो भी वादे किए उनको पूरा किया है और यहां तक कि उनकी पत्नी जब जिला परिषद की सदस्य थीं उस वक्त भी 15 करोड़ के काम विधानसभा में करवाकर विधायक बिट्टू वर्मा को कड़ी चुनौती उन्होंने दी, जबकि विधायक कांग्रेस ने चुनाव हारने के बाद जनता से खुद को दूर रखा, जिसका सीधा लाभ किमटा को हुआ। अब एक बार फिर चौपाल की राजनीति गरमाई हुई है और किमटा बड़े राजनीतिक फेर बदल की तरफ बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। देखना होगा कि इस युवा चेहरे पर कितना भरोसा चौपाल की जनता जताएगी।